जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अब आप मेरे हाथ में इस तेल की शीशी को देखकर बिल्कुल ये मत सोचिएगा कि मैं भी आपको इस तेल को बेचने वाला हूँ, क्योंकि शायद मैं इस काम को करने में उतना सक्षम नहीं हूँ और मैं उतने अच्छे तरीके से झूठ भी नहीं बोल पाऊंगा जितने अच्छे तरीके से आज की तारीख में भारत के इन्फ्लुएंसर्स बोल रहे हैं, या यूँ कहूँ कि उन बेचारों को भी नहीं पता है कि वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। दरअसल ये शीशी मैंने अभी कुछ ही दिनों पहले एक वेबसाइट से खरीदी है। इस वेबसाइट के ऊपर आ, मतलब इस तरह के तेल काफ़ी सारे मिल रहे थे और प्राइस भी काफ़ी खतरनाक थी। आप अपने हिसाब से उस प्राइस का पता लगा लीजिएगा, क्योंकि मैं बताना नहीं चाहता हूँ कि मेरा कितने से कटा है। तो ये adivasi hair oil जब मैंने बुलवाया है हिक्की पिक्की कम्युनिटी का, तो भाई मैं ये देखना चाह रहा था कि इसके ऊपर इंग्रेडिएंट लिखा है कि नहीं लिखा। यकीन मानिए इसके ऊपर इंग्रेडिएंट लिखे हुए हैं, लेकिन इसके ऊपर ये नहीं लिखा कि इंग्रेडिएंट्स की मात्रा कितनी है। दूसरी बात, यहाँ पर कोई बैच नंबर नहीं है और तीसरी बात, कोई एक्सपायरी डेट भी नहीं है। सबसे बड़ी बात, जो एक प्राइस टैग हम लोग हर एक प्रोडक्ट के ऊपर देखते हैं कि this is the price, maximum retail price inclusive of all taxes, वो भी यहाँ पर नहीं लिखा है। तो ऑब्वियस सी बात है, जब इतनी सारी चीज़ें इस शीशी के ऊपर नहीं लिखी हैं तो मन में तो ये ख्याल आएगा ही कि जो इसके ऊपर ये रैपर लगा हुआ है, क्या ये भाई साहब ने नुक्कड़ की दुकान से छपवा कर किसी भी बॉटल के ऊपर चिपका कर हमको बेच दिया है? क्योंकि फिलहाल तो चीज़ें कुछ ऐसी ही लग रही हैं। दरअसल पिछले कुछ एक महीनों की या साल भर की अगर हम लोग बात करें तो शायद ही कोई ऐसा इन्फ्लुएंसर होगा, शायद ही कोई ऐसा क्रिएटर होगा जो कि adivasi hair oil को प्रमोट नहीं कर रहा है। हालांकि ये बात और है कि आम जनता जिनको कि इस hair oil से फायदा हो रहा हो, उनकी कोई फोटो या वीडियो निकलकर सामने नहीं आई है। हाँ, दस बीस परसेंट में से किसी की एक आध की आ गई हो तो एक बात समझ में आती, बट ये लोग जब भी प्रमोट करते हैं अपने वीडियोस में कि देखो इतने घने कम काले लंबे बाल हो जाएंगे, तो अधिकतर वो लोग उनकी ही कम्युनिटी के लोगों की बात कर रहे होते हैं। अगर मैं कुछ क्रिएटर्स के नाम लूं जिनको कि हो सकता है कि भूले भटके ये चीज़ करने को मिल गई हो और थोड़े बहुत आ, करके उन्होंने उसको प्रमोट कर दिया हो, तो नाम यहाँ पर थोड़े बहुत नहीं है, काफ़ी सारे हैं, जिसमें कि गौरव आर्या जी का भी नाम है, ठगेश का नाम है, एलविश है, ट्रिगर्ड इंसान है, फराह खान है, आ, और कौन है भैया, अंकित इंस्पायर्स भी हैं, इन्होंने तो पॉडकास्ट ही कर लिया, ऋषभ बिदुरी है, प्रज्ञा का पन्ना है, अंकित भानप्रिया है, इंडियन हैकर है, सोनू शर्मा, सना खान, आरजे नावेद। आरजे नावेद तो खुद ही विग पहनते हैं, खैर उनको फ़ायदा ज़रूर हुआ होगा तभी उन्होंने वहाँ पर जाकर प्रमोट किया है ना। आ, मिस्टर फैजू है, रॉन्ग करके एक बंदा है जो कि अपने वीडियोस बनाता है कुछ हॉरर वॉरर टाइप के इस तरह के। आ, रियल हिट वाले हैं, सलोनी आपा है, ठगेश हैं, विवेक बिंद्रा हैं, सुशांत सिन्हा जी भी हैं, शिवम मलिक हैं, ऋषभ बिदुरी का नाम मैंने आपको बताया। आ, सबसे बड़ी बात तो अब ये लोग इन्फ्लुएंसर से ऊपर उठ के सेलिब्रिटीज़ तक भी पहुंच रहे हैं, क्योंकि मैंने फराह खान जी का भी वीडियो यहाँ पर देख लिया जो इस तेल को प्रमोट करने के लिए पहुंची थी। हालांकि ये प्रमोशन मुझे कुछ ऐसा लगता है जैसे ये लोग कोल्ड ड्रिंक को लेकर करते हैं कि आपको बोल देते हैं कि भैया ज़िंदगी में कुछ तूफानी होना चाहिए, लेकिन ये खुद उस कोल्ड ड्रिंक को लेना भी पसंद नहीं करते हैं। अगर मैं इस Hair oil की बात करूं तो इस Hair oil के साथ में जो चीज़ें क्लेम की जाती हैं उसमें कहा जाता है कि पहली बात आपका हेयर फॉल रुक जाएगा, दूसरी बात आपका डैंड्रफ कम हो जाएगा, तीसरा आपके सफ़ेद बाल काले हो जाएंगे। मतलब भाई अगर मैं अपने इन बालों के ऊपर तेल लगाना शुरू कर दूं तो जो हेयर फॉल मेरा मेरे सर के अंदर के कारण हो रहा है वो ऊपर से तेल लगाने के कारण कैसे रुक जाएगा?
दूसरी बात, जो डैंड्रफ एक तरह का जो फंगाई होता है जो तेल लगाने से और ज़्यादा गंदा हो जाता है, उसको तुम तेल लगा के कैसे सॉल्व कर सकते हो? और सफ़ेद बालों को काला करने का तो तुक ही समझ में नहीं आ रहा भाई, जो चीज़ ऑलरेडी सफ़ेद है वो काली तुम कैसे कर रहे हो? कोई साइंटिफिक तरीका बता रहे हो तो बता दो। अच्छा, ये लोग इस चीज़ के लिए क्लेम करते हैं कि भैया हम तो जड़ी बूटियों का इस्तेमाल करते हैं। कोई बोलता है 108 जड़ी बूटी, कोई बोलता है 180 जड़ी बूटी, कोई बोलता है 200 जड़ी बूटी। मतलब आप जितने भी इन्फ्लुएंसर्स के वीडियो देखेंगे, पहली बात ये किसी एक व्यक्ति के वीडियो नहीं है। हर इन्फ्लुएंसर ऐसा लगता है कि एक अलग ही व्यक्ति के पास पहुंच जाता है और अलग व्यक्ति जो है वो ये बोलता है कि भाई मेरा वाला जो तेल है वो असली है। जैसे मुझको भी यही बताया गया था ये तेल असली है। आ, हाँ, हालांकि इसके साथ ये भी कहा गया था कि 30 दिनों में मैं इसको वापस कर सकता हूँ और इसके ऊपर कुछ नंबर्स भी दिए हुए हैं, लेकिन मैं इस तेल को वापस नहीं कर पा रहा हूँ और पता नहीं है, अब आप समझ जाइए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो मुद्दा ये था कि हर एक क्रिएटर एक अलग अलग एयर और hair oil बनाने वाले के पास जा रहा है और बोल रहा है कि भैया ये असली है, ये असली है, ये असली है। और इस बीच में एक कंज्यूमर जो है वो कहीं ना कहीं इस बात का पहले भरोसा कर लेता है कि हाँ ये बात सही होगी, लेकिन बाद में उसको ही समझ में नहीं आता कि ये बात कैसे असली हो सकती। क्योंकि जो मैंने आपको जड़ी बूटियों की बात बताई, मतलब आप एक बार को ज़रा खुद सोच कर देखिए कि यार आप जो बात बोल रहे हो कि यार ये हम लोग hair oil जो है जड़ी बूटियों से बना रहे हैं, जब आप तेल में जड़ी बूटी को डाल रहे हो तो आप एक चीज़ बताओ, आपने क्या कभी ये बात सुनी है कि आपको किसी चीज़ को उबालना है जिससे कि उस चीज़ का कस उसमें आ सके तो आप उसको फ्राई करो? मैं जितनी मेरी समझ है मैं इतना जानता हूँ कि जब भी आप किसी चीज़ को तेल में डालते हो तो वो फ्राई होती है, ना कि बॉयल होती है। और यहाँ पर ये लोग, एलविश यादव का मैंने वीडियो देखा था, एलविश यादव गए थे बड़ी लुंगी उंगी पहन के वहाँ पे, तो वहाँ पे वो भाई साहब क्लेम कर रहे थे कि वो कोकोनट ऑयल और बादाम ऑयल डालते हैं बिल्कुल एकदम ताज़ा, और उसमें फिर ये लोग सब चीज़ें फ्राई करते हैं, है ना, सॉरी सॉरी उसमें चीज़ें अर्क आता है। जबकि अगर आयुर्वेद के हिसाब से मैं देखूँ तो क्वाथ और सरस, इन दो चीज़ों के एक तरह से अर्क होता है, वो निकाल कर ही कोई भी चीज़ बनाई जाती है, पहली चीज़। दूसरा, जिस एलविश यादव का ही जो मैंने वीडियो देखा उसमें जब इन लोगों ने कोकोनट ऑयल डाला, कोकोनट ऑयल जितना मेरी समझ में हिसाब से अगर मैं प्योर की बात करूं तो हमेशा वाइट होता है, बट यहाँ पर वो येलो जाता हुआ दिखाई दिया। दूसरा, जब इस वीडियो में भाई साहब ने बादाम तेल डाला तो बादाम तेल जिस डब्बे से वो डाल रहे थे उसका रैपर फटा हुआ था, तो हम ये भी नहीं बोल सकते कि जो तेल उसमें यूज़ किया जा रहा है वो पूरा प्योर है या प्योर नहीं। अब इसको लेकर इन्फ्लुएंसर मार्केट में एक बड़ी बात ये चल रही है कि भैया काफ़ी सारा पैसा इसके ऊपर खर्च किया जा रहा है, मतलब करोड़ों में रुपया खर्च किया जा रहा है, करोड़ों में लोगों को रुपया दिया जा रहा है, मतलब दस दस पंद्रह पंद्रह लाख तक पे किया जा रहा है कि भैया बस आप इसके ऊपर एक वीडियो बना दो। अब आप सोचोगे यार इतना पैसा कोई खर्च करके क्या ही, मतलब लोगों को समझ में आ जाएगा, लोगों को समझ में तो अब आने लगा है, लेकिन इन्होंने क्या एक पूरा तरीका अपनाया था, मतलब एलविश यादव ने तो खुद हेयर ट्रीटमेंट लिया था, उसके बाद बंदा वो तेल लेने के लिए जा रहा है, सबसे बड़ी बात तो ये है। अच्छा, यहाँ पर एक नैरेटिव क्या बनाया जा रहा है, मतलब इन वीडियोस को अगर आप ध्यान से देखेंगे, जितने भी आपको क्रिएटर्स बताए यहाँ पर, उन सब ने किसी ने भी ना ये नहीं बोला है कि हम इस तेल को प्रमोट करने के लिए आए हैं। सबने इसकी रिवर्स इंजीनियरिंग करी है। एक तरीके से यहाँ पर एक नेगेटिव कैंपेन चलाया जा रहा है कि देखो हम स्कैम को एक्सपोज कर रहे हैं, लेकिन उस स्कैम को एक्सपोज करने के लिए ये लोग उसी व्यक्ति के पास पहुंच जा रहे हैं जो आरोप के अंदर आया हुआ है। मतलब कि जिस व्यक्ति का आप adivasi oil के स्कैम के बारे में आप बताने के लिए आप adivasi के पास ही जा रहे हो, और ऐसा नहीं कि आप एक adivasi के पास जा रहे हो, सबके पास जा रहे हो। और इन आदिवासियों ने शुरुआत करी थी ये बोल के कि नरेंद्र मोदी जी ने हमको प्रमोट किया है, जबकि नरेंद्र मोदी जी ने ऑपरेशन कावेरी की बात करी थी जो सूडान से संबंधित है, लेकिन यहाँ पर उन्होंने पूरी की पूरी कहानी को ही घुमा दिया, पूरी की पूरी कहानी को घुमा दिया। इसके अलावा एक जो मेन इनका एजेंडा रहता था इनके प्रमोशंस में, वो ये बताना कि हम adivasi हैं, हम पढ़े लिखे नहीं हैं, हम गरीब हैं, हम बहुत मजबूर हैं। लेकिन अगर आप आज की तारीख में इनके आ, सेल्स के जो प्रोडक्शन है उसको, प्रोडक्शन जो है इनका उसको देखोगे, या जिस तरीके से ये पूरी मार्केटिंग कैंपेन चला रहे हैं आप उसको देखोगे, तो आप लिटरली यकीन नहीं कर पाओगे कि ये लोग वाकई में गरीब हैं। दूसरी बात, कई जगहों पर यह भी देखा गया, जैसे इस बॉटल के ऊपर भी मैं आपको बता दूं, ना तो कोई बैच नंबर है, ना कोई मैक्सिमम रिटेल प्राइस डली हुई है, और ना ही ये लिखा हुआ है कि इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस, कुछ भी चीज़ नहीं, एक्सपायरी डेट भी नहीं है भाई, कुछ भी चीज़ नहीं लिखी है। तो आप मुझे बताओ ना, ऐसे तो अगर इस बॉटल के ऊपर मैं अपना रैपर चिपका के आपको चिपका दूं कि लो भैया मेरा भी adivasi hair oil है, तो क्या आप वाकई में भरोसा ना कर लोगे? कुछ ऐसा ही स्कैम यहाँ पर चल रहा है। दरअसल हमारे भारतीयों के साथ में एक सबसे बड़ी समस्या ये है कि हम लोग स्वदेशी की बात सुनते ही ना हम लोग पगला जाते हैं। ऐसा पहले भी हमारे देश में कई बार हो चुका है कि स्वदेशी बताया गया, फ्रीडम 251 बोल के फ़ोन बेच दिया गया। अब यहाँ पर adivasi, क्योंकि हमारे देश में जैसे ही स्वदेशी बात आती है, हमारे देश की बात आती है, जैसे हम टाटा नमक, देश का नमक, भाई देश का नमक खाना है मुझको, अच्छा नमक था वो, मैं ये नहीं बोल रहा खराब है, बट एक साइकोलॉजी की मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर एक तेल में कुछ जड़ी बूटियों को उबाल ना करके फ्राई करके हमारे सामने तेल बनाने की प्रोसेस बताकर ये लोग बोलते हैं कि भैया ये तो हम लोग बढ़िया तेल बना रहे हैं। लेकिन समस्या ये है कि क्या वाकई में ये तेल आपके काम आने वाला है? क्या वाकई में इस तेल को लगाने से आपको कुछ फ़ायदा होगा? क्योंकि मुझको समझ में नहीं आता कि अगर लोगों को वाकई में फ़ायदा हो रहा है तो अभी तक लोग सामने क्यों नहीं आए? अभी तक ये हिक्की पिक्की कम्युनिटी के लोग ही क्यों अपने बाल ऐसे लहरा लहरा के दिखाते रहते हैं? समझ में ये नहीं आता। एक्चुअली में जड़ी बूटियों को लेकर भी बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। जब भी हम कोई वीडियो देखते हैं तो 16 से 30 जड़ी बूटियों की टोकरियां ये लोग दिखा देते हैं, और फिर आखिरी में एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट इंग्रेडिएंट वाला जो पाउडर होता है वो हिला हिला के ऐसे ऐसे डालते हैं और बोलते हैं कि भाई ये हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट है। मतलब वड़ा पाव वाली जब ये बोलती है, कोई खाना बनाने वाला जब ये बोलता है, तब मुझे समझ में आता है कि हाँ चलो ठीक है तुम्हारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट होगा। पर तेल बना रहे हो तुम, तुम खुद ही बोल रहे हो कि हम नहीं, हम स्कैम एक्सपोज कर रहे हैं, और वो स्कैम को एक्सपोज करते समय या बताते समय तुम खुद ही एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डाल देते हो। मतलब मुझे कैसे पता चलेगा कि भाई तू वहाँ पे गुड़ का वो बूरा नहीं डाल रहा है या तू कुछ और नहीं डाल रहा है? समझ में नहीं आता। इसके अलावा एक गवर्नमेंट टैक्सेस को लेकर भी अब इस इन लोगों के ऊपर काफ़ी बातें चल रही हैं कि भाई ये लोग जीएसटी बचाने के लिए कैश ऑन डिलीवरी के ऊपर ज़्यादा फोकस करते हैं, और इसीलिए ये लोग इस बात को भी बोलते हैं कि भैया आप तो हमको सीधे फ़ोन करो, आप हमको डायरेक्ट फ़ोन करो और हम आपको डायरेक्ट घर पे भिजवाएंगे, कोई मतलब बीच में मिडिल मैन की ज़रूरत ही नहीं है।
बेसिक सी बात यह है कि यहाँ पर इस समय इन्फ्लुएंसर मार्केट में जो ये पूरा का पूरा एक जाल सा फैल गया है, जहाँ पर कि हर एक इन्फ्लुएंसर इस बहती गंगा में हाथ धोकर थोड़ा बहुत बाहर निकालना चाह रहा है, उस बीच में सबसे ज़्यादा नुकसान जो हो रहा है वो हो रहा है कंज्यूमर का। एक कंज्यूमर का नुकसान हो रहा है, जैसे कि अगर मैंने ये तेल खरीदा है तो क्या वाकई में इस तेल को लगाकर मुझे कोई फ़ायदा होगा? और चलिए ठीक है, फ़ायदा ना हो तो मुझे शायद कोई दिक्कत नहीं है, बट इस तेल को लगाकर अगर मुझे नुकसान हो गया, मेरी बनी बनाई जो बची हुई एक खेती है, अगर वो खेती चली गई तो क्या होगा? इस बात की जिम्मेदारी कोई नहीं लेगा, क्योंकि इस बॉटल के ऊपर दिए हुए नंबरों के ऊपर जब मैंने कॉल किया कि भैया मुझे तो फ़ायदा नहीं हो रहा, तुम तो मेरे पैसे वापस कर दो, तो इन नंबरों पर एक्चुअली में फ़ोन भी नहीं लगता है। ये रियलिटी है। अगर इस रियलिटी को हम लोग मतलब नहीं समझेंगे तो शायद आने वाले समय में हम लोग और भी ज़्यादा इसी तरह के स्कैम्स में फंसते जाएंगे। एंड मुझे ऐसा लगता है कि इस समय पर अगर वाकई में कोई असली adivasi hair oil है तो वो तो बेचारा बहुत पीछे छुप गया है, क्योंकि ये लोग जो बोलते हैं कि नहीं हम लोग अमेज़ॉन पे असली तेल नहीं बेच पा रहे हैं, हम लोग अमेज़ॉन पे ये नहीं, मतलब ये लोग खुद ही अमेज़ॉन पे बेच रहे हैं यार। जो व्यक्ति ये क्लेम करता है कि मैं अमेज़ॉन पे सामान नहीं बेच पा रहा हूँ, वो गूगल पे ऐड चला रहा है, वो फेसबुक पे ऐड चला रहा है, वो बथेरे इन्फ्लुएंसर्स को घेर रहा है, हर एक चीज़ वो कर पा रहा है, अपनी वेबसाइट मेंटेन कर रहा है, अपनी वेबसाइट मेंटेन करके वहाँ पर शिपिंग के लिए एक अलग थर्ड पार्टी को यूज़ कर रहा है, हर प्रोडक्ट पे सीओडी की फैसिलिटी दे रहा है, जबकि वहाँ पर पचास से साठ रुपये पे करने पड़ते हैं हर एक ऑर्डर के ऊपर। और वो व्यक्ति कहता है कि नहीं हम समझदार नहीं है। समझ में नहीं आता ये चीज़ कैसे पॉसिबल है। मैं तो इस तेल को लेकर बहुत पछता रहा हूँ। आपका क्या एक्सपीरियंस है भैया, कमेंट करके बता दीजिएगा। मेरे वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।